So Kia Seltos India में लॉन्च हुई थी अगस्त ट्वेंटी नाइनटीन में एंड अभी तक इसे लगभग दोस्तों ढाई साल से ऊपर होने वाले हैं and finally new Kia Seltos facelift launch होने जा रहा है। एंड Kia Seltos हमेशा से ही काफ़ी परफेक्ट प्रोडक्ट रहा है। एक्सटीरियर की बात करें, इंटीरियर की बात करें, फीचर्स या फिर ओवरऑल इंजन ऑप्शन इतने सारे यहाँ पे आपको मिल जाते हैं। जब ट्वेंटी नाइनटीन में लॉन्च करी गई थी तो ये बी एस सिक्स कार थी एंड तब इसे काफ़ी ज़्यादा इंस्टेंट पंप मिला था। लगभग एक लाख यूनिट इसने सेल uh, के क्रॉस कर लिए थे within one year, which was a huge benchmark और huge milestone for Kia Motors India. And अब फाइनली यहाँ पे न्यू Seltos facelift लॉन्च करी जा रही है। यहाँ पे कोई डायमेंशन में चेंजेस नहीं होगी, ना ही कोई प्लेटफॉर्म में चेंजेस होगी, ना ही यहाँ पे कोई बिल्ड क्वालिटी में चेंजेस होगी। सेम ये three star global N CAP carry करेगी। तो यहाँ पे जो आपको मेजर चेंज मिलने वाला है वो मिलेगा यहाँ पे थोड़ा बहुत एक्सटीरियर में हल्का सा कॉस्मेटिक चेंजेस होंगे, इंटीरियर में होंगे और यहाँ पे फीचर्स ऐड करे जाएंगे। एंड टाइम टू टाइम जो है सेल्टोस काफ़ी ज़्यादा अपडेट भी होती रही है। यहाँ पे न्यू वेरिएंट्स इंट्रोड्यूस करे गए, न्यू जो एग्जिस्टिंग वेरिएंट्स थे उसमें जैसे कि सनरूफ ऐड करी गई H T X plus model में, then यहाँ पे I am T introduce करा गया, एच टी एक्स मॉडल से hill start assist and traction control वगैरह ऐड भी करा गया। लेकिन गाइस यहाँ पे जब थ्री स्टार इसकी एन कैप आई थी उसके बाद इसकी जो सेल है वो काफ़ी ज़्यादा ड्रॉप हो गई थी, फ्रॉम ट्वेल्व थाउजेंड टू आ गई थी सीधा एट थाउजेंड पर। एंड जो क्रेटा की सेल है वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो गई थी। तो अब ये फाइनली यहाँ पे न्यू सेल्टोस लॉन्च होने जा रही है। तो आज हम आपके साथ कंप्लीट डिटेल शेयर करेंगे कि क्या क्या यहाँ पे आपको न्यू फीचर्स मिल जाते हैं, engine option, launch date, price and so on. So अभी तक ये स्पाई नहीं करी गई है, बट यहाँ पे जो एक्सटीरियर में चेंजेस करे जाएंगे that will be similar to Seltos Gravity edition, जो कि कुछ ऐसा दिखता है। सो Seltos facelift के एक्सटीरियर में यहाँ पे बहुत ही आपको माइनर चेंजेस देखने को मिलेंगे because Seltos to be honest बहुत ही ज़्यादा perfect car in terms of exterior design. So यहाँ पे आप देख सकते हैं हमें यहाँ पे न्यू ग्रिल मिल जाती है which is more sharper. साथ में यहाँ पे आपको अलॉय व्हील्स का जो डिज़ाइन है वो भी न्यू मिलता है। So these are all new alloy wheels. Seventeen inches के आपको मिलेंगे G T X plus model में एंड अपर मॉडल में आपको एटीन इंचेस के मिलते हैं जो कि एक्स लाइन मॉडल है। एंड रियर में टेल लैम्प में यहाँ पे माइनर चेंजेस करे जा रहे हैं। ऑल्सो रियर का जो बम्पर है that will be restyled, यानी कि रीडिज़ाइन, और जो फ्रंट बम्पर है वो भी आपको थोड़ा बहुत रीडिज़ाइन मिलता है। एंड सेल्टोस के फेसलिफ्ट में अब आपको दोस्तों फाइनली पैनोरामिक सनरूफ मिल जाएगी। That is because यहाँ पे जो कॉम्पिटिशन है ऐसे कुशाक है उसका भी न्यू एडिशन लॉन्च हो रहा है जिसमें आपको पैनोरामिक सनरूफ मिल जाती है। एंड जो सेल्टोस की सेल है वो कॉन्टीन्यूसली बहुत ही बिग मार्जिन से डिक्लाइन होती जा रही है। So Kia has to do something about it. तो डेफिनेटली यहाँ पे गाइस पैनोरामिक सनरूफ ऐड करी जाएगी। We have very high expectation on this. And अब बात करते हैं इंटीरियर्स के बारे में। तो इंटीरियर्स में गाइस यहाँ पे स्पेस एंड कंफर्ट में कोई भी चेंज आपको नहीं मिलेगा। यस, क्रेटा के जो इंटीरियर्स हैं वो आपको ज़्यादा स्पेशियस मिलते हैं, सीट ज़्यादा कंफर्टेबल मिलती है, बट सेल्टोस की जो सेम सीट्स अभी आपको मिल रही है वही सेम सीट्स आपको फेसलिफ्ट में भी मिलेगी। कोई स्पेस एंड कंफर्ट में यहाँ पे इंक्रीज नहीं करा जाएगा। यस, यहाँ पे जो अपॉल्स्ट्री का डिज़ाइन है, फैब्रिक सीट्स का एंड लेदर सीट का, दोनों का जो डिज़ाइन है वो स्लाइटली चेंज करा जाएगा, but that doesn't matter to you. But इसके अलावा गाइज यहाँ पे इंटीरियर में और एज सच कोई भी चेंजेस नहीं करे जाएंगे। यस, यहाँ पे एम्बिएंट लाइट जो है वो अब हो सकता है कि आपको डोर पैनल्स पे भी मिले, डैशबोर्ड पे भी मिले, डिफरेंट कलर आपको एम्बिएंट लाइट मिल सकती है। अदर देन that guys यहाँ पे इंटीरियर में कोई भी चेंजेस नहीं करे जाएंगे। Already interior are up to the mark, बहुत ही प्रीमियम इंटीरियर्स यहाँ पे अवेलेबल हैं।
एंड जो panoramic sunroof है वो आपको मिलेगी गाइस यहाँ पे H T X model onwards. अब बात करते हैं नेक्स्ट अदर फीचर्स के बारे में। So these are the features जो कि अभी आपको मिल जाते हैं। सो एग्जिस्टिंग फीचर आप देख सकते हैं, six air bags, heads up display, three sixty camera, ten point two five inches infotainment system, U V O connected car technology, L E D headlamp, L E D tail lamp, all four disc brakes, leather seat upholstery, air purifier, two step rear recline seats, automatic headlamp, automatic wipers, paddle shifters, आपको सारे यहाँ पे फीचर्स मिल जाते हैं। एंड न्यू फीचर्स की बात करें गाइस तो यहाँ पे panoramic sunroof ऐड करी जाएगी। जो कनेक्टेड कार टेक्नोलॉजी है यानी कि यूवो, यूवो में कुछ एडिशनल फीचर्स अब आपको मिल जाते हैं। इलेक्ट्रॉनिक पार्किंग ब्रेक अवेलेबल रहेगी दोस्तों। साथ में आपको ओ आर वी एम के अंडर भी एक लैम्प मिल जाएगा, जैसे आप कार को अनलॉक करेंगे तो वो ग्लो करेगा, जैसे कि क्रेटा में एंड अल्कजार में करता है। सो, ये सारे कुछ न्यू फीचर्स यहाँ पे ऐड करे जा रहे हैं। panoramic sunroof, यूवो में कुछ ज़्यादा फीचर्स आपको मिल जाते हैं, साथ में multi colour ambient lighting and so on. Already काफ़ी फीचर रिच कार है। रियर सीट में आपको थ्री हेडरेस्ट भी मिल जाती है, इलेक्ट्रिक एडजस्टमेंट सीट्स भी अवेलेबल हैं। एंड यहाँ पे जो कूल ग्लव बॉक्स है वो आपको नहीं मिलता, वो आपको क्रेटा में मिलता है। एंड कूल ग्लव बॉक्स जो है वो यहाँ पे ऐड भी नहीं करा जाएगा। एंड गाइस हो सकता है यहाँ पे अब आपको डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर भी मिल जाए, because definitely sales भी काफ़ी ज़्यादा डिक्लाइन हो रही है। एंड ऑलरेडी काफ़ी फीचर रिच कार है सेल्टोस। यहाँ पे थ्री सिक्सटी कैमरा, रियर में three adjustable headrest, electric adjustment seat, सारे ही फीचर्स यहाँ पे मिल जाते हैं। एंड uh, अब बात करते हैं गाइस यहाँ पे इंजन ऑप्शन के बारे में, तो आपको सेम इंजन ऑप्शन मिलेंगे। थ्री इंजन ऑप्शन दिए गए हैं, one point five litre naturally aspirated four cylinder petrol engine, one point five litre four cylinder C R D I diesel engine.
तो अभी तक आपको पेट्रोल में ही यहाँ पे सेल्टोस में I am T का ऑप्शन मिलता था, अब यहाँ पे डीजल में भी I am T का ऑप्शन फर्स्ट टाइम ऐड करा जा रहा है किसी भी हुंडई कार में या फिर किया कार में।
And one point four litre turbo petrol engine which is four cylinder, यहाँ पे भी आपको manual gear box and D C T gear box मिल जाता है। सो ये तीन इंजन ऑप्शन यहाँ पे ऑफर करे जाएंगे कॉन्टिन्यूड। तो फाइनली अब बात करते हैं प्राइस के बारे में, लॉन्च डेट के बारे में दोस्तों। सो, जैसे मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि ये फेसलिफ्ट है, तो यहाँ पे लेंथ में, विड्थ में, हाइट में कोई भी चेंजेस नहीं करे जाएंगे। एंड इवन जो कार का वेट भी है उसमें भी हो सकता है सिर्फ माइनर ही चेंज करा जाए, कोई मेजर चेंजेस यहाँ पे आपको देखने को नहीं मिलेंगे in terms of dimension and specifications. Also यहाँ पे आपको same advance K two platform मिल जाएगा ultra high strength steel and high strength steel के साथ, जिसने स्कोर करे हैं three star in global N CAP test. And बात करते हैं प्राइस के बारे में, तो यहाँ पे fifteen to twenty thousand price जो है पर मॉडल इंक्रीज करा जाएगा, जिसमें पैनोरामिक सनरूफ ऐड करी जाएगी, उसका price fifty to sixty thousand आपको एक्स्ट्रा मिलेगा। सो, ये था प्राइस डिफरेंस की इतना आपको प्राइस डिफरेंस मिल जाता है। एंड कुछ एडिशनल फीचर्स ऑफर करे जाते हैं, इंटीरियर में थोड़ा चेंजेस करे जाते हैं, एक्सटीरियर में, तो फिफ्टी सिक्सटी थाउजेंड भी गाइस प्राइस चल जाता है एक बायर को। ऑल्सो अगर आपका budget H T X model, H T X plus, G T X plus या फिर एक्स लाइन का यानी कि हायर टर्म्स का आपका बजट है, तब आप डेफिनेटली फेसलिफ्ट के लिए वेट करें। अदरवाइज गाइज अगर आपका बजट यहाँ पे लोअर टर्म्स का है, H T E, H T K, H T K plus के लिए, तो आप डेफिनेटली उनको अभी परचेज कर ले, उसके लिए फेसलिफ्ट के लिए वेट करने की जरूरत नहीं, आपको हाई प्राइस पे वो कार मिलेगी एंड इतना कुछ वहाँ पे डिफरेंस नहीं मिलता, बट एनी which ways आप वेट भी कर सकते हैं। और बात करते हैं दोस्तों लॉन्च डेट के बारे में, तो ये गाड़ी लॉन्च होने वाली है मई दो हज़ार बाईस में, यानी कि कुछ ही महीने अब रह गए हैं इसके लॉन्च में।
ऑल्सो दोस्तों यहाँ पे Instagram पे हम यहाँ पे अपडेट करते रहते हैं कौन कौन सी अपकमिंग कार आने वाली है, मंथली उनकी सेल क्या रही है एंड काफ़ी सारी और भी चीज़ें हम Instagram पे अपडेट करते रहते हैं। तो आप फटाफट से हमारे को Instagram पे फॉलो कर लें, which is Team Car Delight, and I will see you in the next video.